इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।
नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहुणम्। ओकारं बिन्दुसंयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अविरल शब्द घनोघ प्रक्षालित सकल भूतल मलकलंका मुनिभिरुपासित तीर्था सरस्वती हरतु नो दुरितान्। अज्ञानतिमिरान्धानां ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्री परम गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः। सकल कलुष विध्वंसकं श्रेयसां परिवर्धकं धर्म संबंधकं भव्य जीव मन प्रतिबोधकारकं पुण्य प्रकाशकं पाप प्रणाशकमिदं शास्त्रं श्री संयम प्रकाश नामधेयम्। अस्य मूल ग्रंथकर्तारे श्री सर्वज्ञ देवास्तदुत्तर ग्रंथकर्तारे श्री गणधर देवा प्रतिगणधर देवास्तेषां वचनानुसारमासाद्य आचार्य श्री कुंद कुंदामनाये आचार्य सूर्यसागरेण विरचितं श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदाद्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगलमांगल्यं सर्वकल्याणकारिकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनम। संयम प्रकाश नाम का यह ग्रंथ है, सूर्य सागर जी महाराज द्वारा लिखी गई यह सुंदर ग्रंथ श्रृंखला, जिसमें पूर्वार्ध तो मुनिराजों के लिए लिखा, मुनिराजों के आचरण के लिए लिखा, और यह उत्तरार्ध श्रावकों के लिए लिखा। श्रावकाचार ग्रंथ है, इसका यह उत्तरार्ध ग्रंथ श्रावकों के जीवन संबंधी बातें यहाँ बताई जानी हैं, जिनमें श्रावक को क्या करना चाहिए, श्रावक के द्वारा कौन से कर्म, कौन से कार्य, कौन सी प्रवृत्तियाँ, कौन सी क्रियाएं ये करने योग्य है। उसमें सर्वप्रथम क्रिया का नाम कहा गया है देव पूजा। और देव पूजा के इस प्रसंग में बड़ा सुंदर चित्रण छोटे छोटे से बिंदु बना करके किया जा रहा था। कल हमने जिनेंद्र देव की पूजन की महिमा भी देखी थी कि भाई देखिए, जब जिनेंद्र देव की प्रतिमा के दर्शन करने की ही ऐसी महिमा है, प्रतिमा दर्शन की, साक्षात जिनेंद्र देव नहीं, क्योंकि मानस स्तंभों की चर्चा थी, आपको पता होना चाहिए। मानस स्तंभ दर्शन करने मात्र से ही अद्भुत चमत्कार हो जाते हैं, तो फिर साक्षात जिनेंद्र देव की तो बात ही क्या करें हम, है ना। मानस स्तंभ देखने मात्र से ही कुछ अद्भुत चमत्कार हो जाते हैं, तो फिर जिनेंद्र देव, फिर उनकी पूजन पूजन करने की क्या अद्भुत महिमा है, ये सब बातें हो चुकी हैं। और फिर छह प्रकार की पूजाएं बतला दी गई थी, कौन-कौन सी पूजा कौन-कौन लोग करते हैं। चतुर्मुख पूजा पहली प्रकार की पूजा कही थी, चतुर्मुख। ये मुकुटबद्ध महामंडलेश्वर राजाओं के माध्यम से की जाती है। फिर कल्पद्रुम पूजन की बात कही, ये जो कल्पद्रुम पूजन होती है यह चक्रवर्तियों के माध्यम से की जाती है। समवशरण की पूजन होती है कल्पद्रुम पूजन। एक पूजन कही थी अष्टानिका पूजन। यह अष्टानिका पूजन नंदीश्वर द्वीप में देवों द्वारा जाकर के की जाती है। आठ दिन तक की जाती है कार्तिक फागुन आषाढ़ में। इसी तरह से एक पूजन कही थी इंद्रध्वज पूजन, जिसमें इंद्र प्रमुख होते हैं और अकृत्रिम जिनालयों में ध्वजा परिवर्तन का कार्य मुख्य रीति से होता है, इसलिए वो कहलाता है इंद्रध्वज। चार हो गई। एक कही थी नैमित्तिक पूजन और एक कही नित्य पूजन। नैमित्तिक पूजन कभी-कभी की जाती है, इंद्रध्वज कभी किया जाएगा, सिद्ध चक्र कभी किया जाएगा, माने ये सब कभी-कभी किए जाने वाले हैं सब। जैसे महामंडलेश्वर राजाओं के द्वारा की गई तो रोज रोज थोड़ी ना होती है। इसी तरह से कल्पद्रुम हुई, इंद्रध्वज हुई, सिद्ध चक्र हुई, या फिर समझ लीजिए आप रक्षाबंधन पूजन, विष्णु कुमार मुनिराज की पूजन संबंधी बात हुई, श्रुत पंचमी या वीर शासन जयंती की पूजन की बात हुई, तो ये सब तो निमित्त से की जाने वाली पूजन है और कभी-कभी की जाएंगी। जैसे दस लक्षण पर्व के दिनों में दस लक्षण पूजन की जा रही है तो निमित्त से की जाने वाली पूजन है।
इसी तरह से समझ लीजिए सोलह कारण की पूजन, तो भैया सोलह कारण चल रहे हैं, सोलह कारण की पूजन की जाए तो ये निमित्त से की जाने वाली पूजन है। नहीं नहीं भैया रत्नत्रय पर्व चल रहे हैं अभी तो रत्नत्रय की पूजन होगी, तो ये रत्नत्रय के निमित्त से की जाने वाली पूजन है। लेकिन जो नित्य पूजन है वो बहुत मायना रखती है, महत्वपूर्ण है, क्योंकि वो रोजाना की जाती है। उसके कौन से अंग हैं उस नित्य पूजन के? यदि हम रोजाना पूजन करते हैं तो कैसे करें, उसकी क्या विधि है और उसके कौन से अंग हैं, उसे ये यहाँ बतला रहे हैं। 363 नाम का पेज है, नंबर पेज है, और हेडिंग है नित्यमय पूजा के पांच प्रकार, दैनिक पूजाओं के पांच प्रकार, पांच उपचार। आचार्यों ने नित्यमय के पांच उपचार बताए हैं तथा पंचोपचारी नाम से कहा है। ये पंचोपचारी पूजन कहलाती है, इसे उपचार भी कहते हैं। सुने नहीं होंगे शब्द कभी, हैं? पांच उपचार, नित्योपचार, पंचोपचारी नाम से इस पूजा को कहा। पांचों उपचारों का निर्देश इस प्रकार है: आह्वानन, स्थापन, सन्निधिकरण, पूजन और विसर्जन। बोलो कितना गजब बात है। ये तो सुने होंगे आपने, पांच तो सुने होंगे, आह्वानन, स्थापन, सन्निधिकरण, पूजन, विसर्जन, ये तो सुने होंगे, लेकिन इन्हें पंचोपचारी कहते हैं। ये शब्द थोड़ा सा दुर्लभ लगता है, पंचोपचारी। अभी आपसे यदि कॉमन वे में अभी पूजन का प्रसंग नहीं चल रहा और आपसे पूछे कि पंचोपचारी किसे कहते हैं, तो एकदम बुद्धि में जोर लगाना पड़ेगा कि पंचोपचारी क्या चीज़ है, पंचोपचारी क्या होता है ये। और ये पंचोपचारी का मतलब है ये पांच प्रकार के अंग, ये पांच प्रकार के स्टेप, इन्हें पंचोपचारी कहते हैं। माने पूजन जब शुरू की जाती है तो सबसे पहले आह्वानन से बात शुरू होती है, माने उन्हें बुलाया जाता है, निमंत्रित किया जाता है। देखिए ये सब व्यवहार ही है वास्तव में, तो ये इन पांचों बातों में उपचार भी लगता है, इसलिए इन पांच बातों को पंचोपचारी कह करके पुकारा गया है। न तो हमारे यहाँ जैन परंपरा में कोई परमात्मा बुलाने से आते हैं, जब आते ही नहीं हैं तो फिर उनका सन्निधिकरण, तिष्ठ तिष्ठ सन्निधिकरण, ये सब कैसे बनेगी ये बात? आह्वानन, स्थापन और सन्निधिकरण, ये तीन स्टेप कैसे बनेंगे? आइए साहब विराजिए, अरे थोड़ा निकट आइए। तो ये उपचार कथन जैसे ही हैं, है ना, उपचार बतला रहे हैं यहाँ पर।
लेकिन सुंदर चर्चाएं, ऐसा उपचार भी पूजन में माने भावनात्मक है। हम जानते हैं हमारे यहाँ जैन परंपरा में की जाने वाली पूजा में भावना की प्रधानता होती है, इसलिए हम ये कल्पना करते हैं अत्र अवतर अवतर संवोषट इति आह्वाननम, ये आह्वानन हो गया। अत्र अवतर अवतर इति आह्वाननम बोलने की भी जरूरत नहीं है। क्या अत्र अवतर अवतर, अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठठ, बस स्थापनम बोलने की जरूरत नहीं है। कहते हैं, लिखा भी है पूजा की पुस्तकों में, कभी बोल भी लेवें तो कोई विरोध नहीं है, लेकिन भाई यहाँ आइए, यहाँ बैठिए, फिर बैठ गए, ऐसा थोड़ी ना कहा जाता है। किसी व्यक्ति को अपन कहें आइए आइए सब, अरे बैठिए, नहीं नहीं यहाँ नहीं, निकट आइए, ये तो चलता है, लेकिन ऐसा थोड़ी ना कहते हैं अत्र अवतर अवतर, आइए आइए, हाँ अब आ गए, अत्र तिष्ठ तिष्ठ, यहाँ बैठिए बैठिए, फिर स्थापनम बोले वहां बैठ गए, अत्र मम सन्निहितो भव षट, मेरे निकट आ जाइए, यानी सन्निधिकरणम, अब अब सन्निधिकरण हो गया, ऐसा ऐसा नहीं कहा जाता है। क्या देखिए यहाँ लिख रहे हैं आगे, पांच प्रकार के हो गए। यहाँ पर पूजन का विषय है, अभिषेक पूजन से पूर्व की उपचर्या है। अभिषेक जो है ना, इसलिए अभिषेक को यहाँ पूजन में शामिल नहीं किया, अतः उसका नाम नहीं दिया है, उसका नाम यहाँ पर नहीं दिया गया है। उल्लिखित उपचार पंचक प्रतिमा के आश्रय हैं और प्रतिमा की पूजा स्थापना के आश्रय है। भाई ये सारे के सारे जो उपचार किए हैं ये सब पूजन के लिए किए गए हैं, और ये सब के सब पूजन के जो अंग हैं ये प्रतिमा के आश्रय से हैं। और जिनेंद्र देव की जो प्रतिमा है वो प्रतिमा ही स्थापना के बेस पर होती है, स्थापना ही वो होती है। देखिए अतः क्रम प्राप्त स्थापना का स्वरूप बतलाते हैं। कैसी स्थापना <clears throat> में उपचारों का अस्तित्व भी किस प्रकार का रहेगा, कैसी स्थापना में कैसे उपचारों का अस्तित्व रहेगा, किस प्रकार का रहेगा, इसका भी सप्रमाण निर्णय करते हैं। ये सब बातें यहाँ बतला रहे हैं स्थापना के संदर्भ में भी। पहले कभी सुनी होगी, कई लोग जानते होंगे तदाकार और अतदाकार रूप से। एक तो साकार स्थापना है, एक निराकार स्थापना है, वो सब चर्चाएं थोड़ी थोड़ी सी बतलाने वाले हैं। सुने तो सही, जाने तो सही क्या होता है, फिर ये भी बतलाएंगे कि इनमें क्या क्या किया जाना चाहिए और कैसे किया जाना चाहिए, वो भी सब बातें कहेंगे।
साकारादि निराकारा स्थापना च द्विधा मता। अक्षतादि निराकारा साकारा प्रतिमादिषु। आह्वानं आह्वानं प्रतिष्ठानं सन्निधिकरणं तथा पूजा विसर्जनं चेति निराकारा भवेदियम्। साकारे जिनबिम्बः स्यादेय एवोपचारकः। स चाष्टविधिरेवोक्तः जलगंधाक्षतादिभिः। स्थापना दो प्रकार की होती है। स्थापना दो प्रकार की है, एक साकार और दूसरी निराकार। दो तरह की हो गई भाई साहब। जिस पदार्थ की स्थापना की जाए, जिस भी पदार्थ की स्थापना की जाए, यदि उसी प्रकार की आकृति रखकर स्थापना की जाए तो उसको साकार अथवा तदाकार स्थापना कहते हैं। अब बहुत सारे एग्जाम्पल इसके लिए आप लगा सकते हैं। महात्मा गांधी जी की मूर्ति में महात्मा गांधी जी की स्थापना, ये तदाकार स्थापना है। हमारे जिनेंद्र देव की भी जो स्थापना है ये सब तदाकार स्थापना होती है, क्योंकि हमारे जो जिनेंद्र देव होते हैं इसे साकार भी कहते हैं। तत् आकार, स आकार, आकार सहित, तद आकार, जिसका जैसा आकार है। लोहाड़िया जी, आपका जैसी आकार शक्ल है, जैसी आकृति है, वैसी प्रतिमा बना करके, ओके, इंदौर में की है ना पाटोदी जी की प्रतिमा, तो देख करके पहचान लेते हैं कि भाई ये पाटोदी जी की है। इस तरह से भगवान की प्रतिमा कैसी होती है, जिन प्रतिमा जिन सारी की, जिनेंद्र देव की प्रतिमा जिनेंद्र देव के अनुसारी होती है। माने हमारे यहाँ जिनेंद्र देव की प्रतिमा ऐसी नहीं होगी कि दाढ़ी मूछ वाली बना दी, प्रतिमा बना दी भैया दाढ़ी बड़ी हुई है, प्रतिमा बना दी उनके मूछें लगी हुई है, प्रतिमा बना दी माथे पर टोपी लगी हुई है। अरे कै-, कैसे बनेगी? नहीं मुकुट लगा दो भाई साहब, ये कर दो भाई साहब, कुछ और और कुछ बना दो, कैसे बनेगी प्रतिमाएं भाई साहब? माने जिन प्रतिमा तो जिनेंद्र देव जैसी होती है, क्योंकि वे साकार वाली है, साकार प्रतिमा है, इसे तदाकार प्रतिमा कहते हैं, इसे तदाकार स्थापना कहते हैं। माने उस प्रतिमा को देख करके उस व्यक्ति की याद आवे, ये तदाकार स्थापना होती है। उस, उस मॉडल को देख करके, उस चित्र को देख करके, उस प्रतिमा फोटो को देख करके उसकी याद आए, ये तदाकार स्थापना कहलाती है। ये देखिए, तो उसको साकार अथवा तदाकार स्थापना कहते हैं। जिस प्रकार धातु पाषाण आदि अरहंत आदि का आकार बनाकर उनको अरहंत आदि कहना, बस धातु का आकार बना दिया, पाषाण का आकार बना दिया, है ना, और उनमें क्या अरहंत जैसा आकार बनाया और ये कह दिया गया ये अरहंत है। अरहंतों जैसी प्रतिमाएं, उन्हें अरहंत कह दिया गया। अरहंत भी ऐसे ही होते हैं, हाथ पे हाथ धरे हुए होते हैं, नासाग्र मुद्रा होती है, शांत छवि होती है, वैसी तो है हमारे जिनेंद्र देव की प्रतिमा भी, इसलिए उसे साकार प्रतिमा कहते हैं, तदाकार स्थापना कहते हैं उसे, तदाकार स्थापना या साकार स्थापना। देखिए पार्श्वनाथ भगवान की प्रतिमा फन वाली प्रतिमा है, इसे साकार स्थापना नहीं कहेंगे। अब इसको क्या कहें इसको, ये तो पूर्व आकार की प्रतिमा, पूर्व आकार भी था ही नहीं पार्श्वनाथ भगवान का। ऐसा ऐसे ऐसी स्थिति तो कहाँ बनी उनके साथ में, पार्श्वनाथ भगवान के सर पर फन लगे हुए हों। ये तो उपसर्ग दूर करते समय, उपसर्ग दूर की प्रक्रिया के समय ये सब बातें ऐसी बन गई। धरणेंद्र जी और पद्मावती जी आ गए उनके रक्षा करने के विकल्पों से। तो पार्श्वनाथ भगवान की रक्षा करने के विकल्पों से धरणेंद्र और पद्मावती ये दोनों आ गए और यथा योग्य अपने रागानुसार उन्होंने कार्य किया। लेकिन वो तो मुनि अवस्था की बात थी। अरहंत भगवान बनने के बाद में पार्श्वनाथ स्वामी जब भगवान रूप से विराजमान थे, तब तो उनकी प्रतिमा जैसी होगी वो साकार प्रतिमा तो इसी तरह की होगी जिसमें फन नहीं होंगे। बहुत प्राचीन प्राचीन प्रतिमाएं भी आपको इस तरह की मिलेगी जो बिना फन वाली प्रतिमाएं हैं। शिखर जी में ही बिना फन वाली प्रतिमाएं हैं, मेरे ख्याल से बीस पंथी कोठी में है, तेरह पंथी कोठी में है। बिना फन वाली पार्श्वनाथ भगवान की प्रतिमा, बहुत प्राचीन प्रतिमाएं, जगह जगह प्राचीन प्रतिमाओं की बात द्रोणगिरी में भी है। द्रोणगिरी में भी ऊपर पहाड़ी पर बिना फन वाली पार्श्वनाथ भगवान की प्रतिमाएं। तो वास्तविक स्वरूप तो वही है, तभी तो वो तदाकार स्थापना कहलाएगी। अभी इसी तरह बाहुबली भगवान की बात कर लीजिए, तो बाहुबली स्वामी की जो प्रतिमा है जिसके ऊपर बेलें चढ़ी हुई है, भैया अरहंत दशा में तो बेल चढ़ नहीं सकती है। क्या प्रश्न सामने दिख रहा है, फन वाली प्रतिमा दर्शन पूजन के योग्य है या नहीं है? क्यों नहीं है, उसमें क्या बाधा है?
आप पार्श्वनाथ भगवान को ही लक्ष्य में रख करके उस प्रतिमा की स्थापना की गई है। हमारे प्रेमचंद जी बजाज साहब नहीं करते लेकिन दर्शन, उन्हें मुनिराज मान करके, मुनि अवस्था भी तो पूज्य है ना एक्चुअल में। अपने यहाँ, अपने यहाँ अष्ट द्रव्य से मुनिराजों की भी तो पूजन की जाती है। वैसे सदा सुखदास जी ने निषेध किया है इसका, चर्चा आई है इस तरह की, लेकिन कहाँ कहाँ करोगे, क्या करोगे आप? देखो, कुल मिलाकर के बात यह है कि यदि प्रतिमा के ऊपर फन है तो वो अरहंत अवस्था तो नहीं है, ये तो बिल्कुल सुनिश्चित है बात। और भूत नैगम नय की अवस्था है, भूतकालीन अवस्था है वो उनकी, वो मुनि अवस्था का कार्य है। और मुनि अवस्था के अंदर उपसर्ग, मुनि अवस्था में भी तीर्थंकर के जीवों पर जो उपसर्ग की स्थिति बनती है, वो क्या उपसर्ग और कौन तो बचाए और कौन रक्षा करे भाई साहब। तीर्थंकर के जीवों को कोई बचाए? जन्म से अतुल्य बल के धनी होते हैं, जन्म से ही अतुल्य बल के धनी होते हैं तीर्थंकर परमात्मा, जन्म से ही। और केवल ज्ञान हो जाने पर तो अनंत बल हो गया है, ये क्या करेंगे ये बलहीन अपने राग का पोषण करते हैं। मैंने शायद पहले कभी अपने बालबोध के प्रवचनों में जब भगवान पार्श्वनाथ स्वामी वाला पाठ पढ़ाया, तीन चार साल, चार साल पुरानी बात हो गई, 2017 में चलाया था, तो मुझे ऐसा विकल्प आ रहा है, ध्यान आ रहा है, शायद कहीं उन प्रवचनों में कही होगी, मैंने धरणेंद्र पद्मावती जी ने आकर के पार्श्वनाथ भगवान की रक्षा की, और ये घटना तो ठीक इसी तरह से लगती है जैसे दारा सिंह जी युद्ध में, दारा सिंह जी खड़े हों घर पर, बैठे हों, सो रहे हों, आराम कर रहे हों, और कोई बाहर से कोई बदमाश साधारण सा व्यक्ति कोई आ गया और वो दारा सिंह जी को ललकारने लगा, अरे तेरी क्या हिम्मत है, तू बाहर निकल क्या। और दारा सिंह जी बाहर निकले, सामने साधारण से व्यक्ति, मारने वाले साधारण से व्यक्ति, अब दारा सिंह जी के आगे चलती नहीं है उनकी। अच्छा, ये देख करके दारा सिंह जी का पोता चार साल का, वो बाहर निकल करके आया, दादा आप चिंता मत करना, मैं आपको बचा लूंगा। क्या दादा चिंता मत करना, मैं बैठा हूं ना, मैं आपको बचा लूंगा। बोलो, सोचो जरा, आप, आप कल्पना करो क्या कह रहा हूं मैं, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। वो बच्चा आएगा, चार साल का बच्चा बचाने के लिए, क्या मैंने चार साल का बच्चा राग से आ रहा है, बचाने की भावना से आ रहा है, लेकिन मुझे तो सिर्फ ये कहना है कि यदि वो बच्चा नहीं आए तो क्या दारा सिंह जी असुरक्षित हैं?
यदि वे नहीं आते, इन केस कल्पना कीजिए, घटना तो सच्ची है, धरणेंद्र जी भी आए थे, पद्मावती जी भी आई थी, बिल्कुल सच्ची है घटना, लेकिन इन केस यदि वो नहीं आते तो भगवान पार्श्वनाथ स्वामी या मुनिराज पार्श्वनाथ स्वामी का क्या होता, ये बताओ मुझे, बोलो। तो आ गए भाई साहब, भाई वो आए थे, वो अपने राग से आए थे, अपने विकल्प से आए थे, अपनी अच्छी भावना से आए थे, सद्भावना से आए थे। पद्मावती जी की जो भावना थी वो बहुत अच्छी थी, धरणेंद्र जी की जो भावना थी वो बहुत अच्छी थी, वो अपनी भक्ति की भावना से आए। भक्त हैं, पार्श्वनाथ स्वामी के भक्त हैं, नाग नागिन के जीव थे, वे मर कर के धरणेंद्र पद्मावती हो गए थे, ठीक है, उसमें क्या दिक्कत है, आ गए साहब, उसमें क्या दिक्कत है, बचाने का भाव भी आया, ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन दारा सिंह जी तो जिस तरह से स्वयं सुरक्षित हैं, उसी तरह से धरणेंद्र और पद्मावती के बिना ही पार्श्वनाथ स्वामी तो स्वयं सुरक्षित हैं। प्रथमानुयोग के कथन है, ज़्यादा बाल की खाल नहीं निकाली जाती है, यथा योग्य जो जैसा कथन है उसे पढ़ दिया जाता है, ऐसे ही कथन है भाई साहब। बाहुबली स्वामी के ऊपर बेलें चढ़ गई थी भाई साहब, बेल चढ़ गई भाई साहब बाहुबली स्वामी के ऊपर, क्या करें, बेल वाली प्रतिमा है बाहुबली स्वामी की, पूजें के नहीं पूजें, क्या करें, मुनि अवस्था की हो सकती है, क्योंकि अनंत अवस्था में तो बेल चढ़ नहीं सकती है उनके ऊपर, लेकिन फिर भी पूरे दुनिया भर में ऐसी प्रतिमाएं देखी जा रही हैं, पूजी जा रही हैं, तो सो कोई अब उसमें कुछ नहीं कह सकते अपन। देखिए यहाँ लिख रहे हैं आगे, भविष्यकालीन प्रतिमाओं को भी पूजते हैं ना, माने वो होने वाली है ऐसा जान करके भी तो पूजते हैं, तो उसमें क्या बाधा है। चलिए, जिस प्रकार धातु पाषाण आदि अरहंत आदि का आकार बनाकर उनको अरहंत आदि कहना, ये साकार की चर्चा है, तदाकार की चर्चा हुई। दूसरी निराकार अथवा अतदाकार स्थापना है। ये निराकार स्थापना, ये भगवान की प्रतिमा में नहीं चलेगी। निराकार स्थापना की बात, भगवान की प्रतिमा निराकार नहीं होगी, भगवान की प्रतिमा ऐसी नहीं हो सकती है, ये, ये डोंगल रख दिया और इसको कह दिया भैया इसको अनंत भगवान मान करके इसकी कर लो पूजा। अरे नहीं, ऐसे कैसे चलेगा? आपने कुछ भी चीज़ रख दी और किसी की भी कैसे भी पूजन करने लग गए, बोले ये नहीं चलता है हमारे यहाँ तो तदाकारी चलती है भगवान की प्रतिमा। तो आपने वहाँ लट्टू रख दिया, आपने वहाँ लड्डू रख दिया, आपने वहाँ कुछ भी रख दिया, इसको मान लो भैया भगवान मान लो इसको और इसकी पूजा करो। कैसे कैसे करेंगे इसकी पूजा? भगवान तो भगवान जैसे, तदाकार स्थापना। हाँ, अतदाकार की फिर स्थापना के संदर्भ में जैसी बातें हैं, देखिए लिखते हैं आगे, जिसमें जिस पदार्थ की स्थापना करते हैं उसमें जिस पदार्थ की स्थापना करते हैं वैसा आकार न बनाकर भी उस पदार्थ के नाम से कहते हैं। आकार नहीं बनाया फिर भी उस पदार्थ के नाम से कहते हैं।
जिस प्रकार शतरंज में गुटिकाओं का हाथी, घोड़े और प्यादे का आकार नहीं बनाकर भी उन गुटिकाओं को हाथी, घोड़े एवं प्यादे के नाम से पुकारते हैं। शतरंज में ऐसा देखा जाता है, हाथी घोड़े के नाम से पुकारते हैं, पैदल के नाम से पुकारते हैं। कैसे पुकार रहे हैं आप इनको? भैया हाथी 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 है, ये घोड़ा है, ये ऊंट है, ये पैदल है, ये वजीर है, ये राजा है, ये सब नाम से पुकारते हैं इस तरह से। इसी तरह का होता है।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।